सनी लियोनी अब बॉलिवुड की पॉपिलर हेरोईन बन गई है लेकिन एक वक्त था जब वो पॉर्ण इंडस्ट्री में काम करती थी सनी आज अपना 49 वा जनम दिन मना रही है साल 2012 में पॉर्ण इंडस्ट्री को अलविदा कहकर उन्होंने बॉलिवुड में एंट्री ली सनी लियोनी जिसम टू, वन नाइट स्टैंड, रईस, तेरा इंतिजार, रागिनी MMS 2, हिट स्टोरी 2 जैसी फिल्मों में काम कर चुकी है सनी लियोनी के आइटम डांस को भी बॉलिवुड फिल्मों के लिए हिट फॉर्मिला माना जाता है सनी लियोनी का असली नाम करंजीत कौर वोरा है, वो सिख परिवार से तालुकात रखती है सनी अभी जितनी खुबसूरत दिखती है, बच्पन में भी उतनी ही प्यारी थी 13 माई 1981 को कनाड़ा के अंतोरियो में सनी का जन्म हुआ सनी आज अपना जनम दिन मना रही है, वो 38 साल की हो गई है सनी के माता पिता अब इस दुनिया में नहीं है 2008 में उनकी मा और 2010 में कैंसर के चलते उनके पिता की मात हो गई थी सनी के भाई संदीप वोरा यूएस के एक पॉपिलर होटेल में शेफ है सनी ने जर्मन बेगरी में अपनी पहली नौकरी की थी तब उनकी उम्र 15 साल थी अडल्ट इंडस्ट्री में आने से पहले सनी लियोनी नर्सिंग की पढ़ाई कर रही थी वो 19 साल की उम्र में अडल्ट इंडस्री से जुड़े वहीं उन्होंने 2011 में डैनियल वेबर से शादी की साल 2005 में निर्देशक मोहित सूरी ने उन्हें अपनी फिल्म कल्यूग के लिए एक महतवपून किरदार ओफर किया था लेकिन सनी ने इसके लिए एक मिलियन डॉलर की फीस की मांग की थी जो कि मोहित पूरी को बहुत ज्यादा लगी और उन्होंने ये रोल दीपल शौ को दे दिया ये फिल्म पॉर्णोग्राफिक फिल्म इंडस्ट्री पर तयार की गई सनी ने साल 2011 में रियालिटी शो बिग बॉस के सीजन 5 में वाइल्ड कार्ड एंट्री ली थी यहीं से उन्हें बॉलिवुड में इंट्री करने का मौका मिला दरसल शो के एक एपिसोड के दौरान डिरेक्टर महेश भट महमान बन कर आये थे और सनी को अपनी अपकमिंग फिल्म के लिए सिलेक्ट कर लिया था हाला कि उनका डेब्यू सक्सेस्फुल नहीं रहा जिसमें टू बॉक्स ओफिस पर मू के बलगिरी लेकिन सनी का करियर चल निकला सनी लियोनी अब तीन बच्चों की मा है सनी और डैनियल ने 2017 में निशा कौर वेबर को गोद लिया था उसके बाद मार्च 2018 में सनी सरोगेसी के जरीए दो बेटों की मा बनी उन्होंने अपने बेटों के नाम अशर सिंग वेबर और नोवा सिंग वेबर रखे है Bureau Report E24 झाल झाल